Yes, a very very good mornings to all my CA students. Hope you are doing well. और कैसे आप सब? होप आप सभी अच्छे होंगे। और मैं बता दूं, मैं भी बहुत अच्छा हूं। तो जो आपका कल मैंने वीडियो अपलोड किया था new syllabus के रिस्पेक्ट में, आपको new syllabus का अपडेट दिया था बाय कंसिडरिंग द जो भी मेरी टॉकिंग हुई थी अपने हाई लेवल के सीनियर जो सेंट्रल काउंसिल मेंबर हैं उनके साथ, उसके जस्ट हाफ एन आवर्स के बाद, आधे घंटे के बाद Times of India में ICAI के जो न्यूली प्रेसिडेंट है, that is honourable CA Aniket Talati sir ji, उन्होंने अपना स्टेटमेंट वहाँ पे दिया है। और काफ़ी स्टूडेंट्स उसके बाद मुझे मैसेज करने लगे कि सर इसके बाद आपका ये प्लीज़ इसको एनालाइज ज़रूर करिएगा। तो मैंने क्या किया है, मैंने इसको पूरे के पूरे एक एम एस वर्ड में, Times of India की जो न्यूज़ है वो मैंने एम एस वर्ड में एक पेपर पे लिख ली है, मतलब उसको लिख के उसका प्रिंट आउट ले लिया है। तो मैं आपको इसके अंदर पहले तो पूरा स्टेटमेंट पूरा रीड करूंगा मैं, उसके बाद थोड़ा सा वीडियो लंबी हो सकती है तो प्लीज़ मैनेज कर लीजिएगा और एक एक वर्ड को ज़रा ध्यान से सुनना। मैं आपको इसमें पूरा एनालिसिस करके दूंगा स्टेटमेंट का जो आपके लिए रेलेवेंट है। मैं सब चीज़ इसके अंदर डिस्कशन नहीं करूंगा, सिर्फ और सिर्फ new syllabus की जो Applicability है मई 2024 के लिए, उसको लेकर के ICAI ने क्या कहा है, और मैंने जैसा आपको कल कहा था वीडियो के अंदर, तो उसका सपोर्टिंग चीज़ मैं इसके अंदर भी डिस्कस करने वाला हूं। तो मेरे चैनल को जिस भी स्टूडेंट ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, क्रैक CA, CS और CMA exam YouTube channel, please channel को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपको आने वाली जो फर्दर अपडेट्स हैं ICAI से रिलेटेड जितनी भी अपडेट्स मिलती रहेंगी मुझे, मैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को बिल्कुल फैक्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश करूंगा। सो बस आपको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। इसके अलावा Git Pro का भी हमने एक यूट्यूब चैनल का क्रिएशन किया है जहाँ पे practical training का है, उसको भी डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, प्लीज़ जा करके उसको भी जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, मैंने वहाँ पे आपको लिंक दिया हुआ है। देखिए, ICAI new course from May 2024 said by ICAI president, ये Times of India के अंदर एक बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ ICAI का जो कल प्रेसिडेंट ने यहाँ पे वर्ड दिए हैं। ये अहमदाबाद के अंदर आपकी क्या हुई है, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी। मैं आपको बता दूं, प्रेस कॉन्फ्रेंस अहमदाबाद में हुई थी, जहाँ पे ये लिखा है the Institute of Chartered Accountants of India will implement its, ध्यान से सुनेंगे, will implement its new course structure from May 2024, a statement from ICAI said on Tuesday. तो ये ट्यूसडे के अंदर आपकी हुई थी जहाँ पे ये स्टेटमेंट आया है। The statement quoting newly elected national president of ICAI Aniket Talati said the institute has also signed a 16 memorandum of understanding with the various international organization including ICAEW, Institute of Chartered Accountants in England and Wales.
Under the new education policy, students studying in the CA foundation course will have 4 question paper, while those in intermediate and final course will have 6 question paper compared to 8 paper earlier. CA students had to undertake the articleship for a 3-year period, which has now been reduced to 2 years, right? कोई दिक्कत नहीं है सर। The statement said that, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट पढ़ने जा रहा हूँ, अब जरा इसको ध्यान से सुन लीजिएगा। The statement said that the new structure has been sent for approval to the union government and will be implemented from May 2024. अब मैं जरा यहाँ पर रुकता हूँ, इसके नीचे की जो इन्फॉर्मेशन है वो सब कुछ वही है जो आपको पहले से पता है। मैं आपका और ज़्यादा फालतू टाइम वेस्ट नहीं करने वाला, क्योंकि सिंगापुर में जो एक स्टेटमेंट हमारे अनिकेत तेलाती सर ने बताई थी कि अब आपको सिंगापुर की भी आपको मेंबरशिप मिल जाएगी, वहाँ पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके बारे में कुछ डिस्कशन किया है और कुछ ऑडिट क्वालिटी को लेकर के कुछ बातें यहाँ पे कही गई हैं। मैं इसके बारे में आपको डिस्कशन नहीं कर रहा, लेकिन इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ये स्टेटमेंट्स को सपोर्ट करते हैं। The statement said that the new structure has been sent for approval to the union government and will be implemented from May 2024। इसका मतलब क्या है? देखिए, कल मैंने आपको क्या बताया था, कल मैंने आपको बताया था कि ICAI के सेंट्रल काउंसिल मेंबर का कहना यह है कि अगर, अगर ये आपका पहले तो मनोज गोविल जी हैं, उन्होंने सारी चीज़ें कंसिडर करी हैं। इसके अलावा जो चीज़ आपकी यहाँ पे फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में, मैंने क्या बताया था, फर्स्ट वीक ऑफ अप्रैल में आपकी मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस जो कि हमारे ऑनरेबल श्री निर्मला सीतारमन जी है, उनसे अप्रूवल लिया जाएगा और जैसी अप्रूवल मिल जाता है उसके अप्रैल मंथ में ही, in the April month itself you will see the notification from the ICAI for the applicability of the new, uh, new syllabus from May 2024. या आप कल की वीडियो देख लेना, मैंने आपको कल ही अपडेट किया है, आप जाकर के प्लीज़ डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दूंगा, आप उसको देखिएगा जरूर। तो यहाँ पे मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि आपकी जो भी चीज़ रेक्टिफिकेशन थी, जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर ने इनको इंस्ट्रक्शन दिए थे, वो सारी चीज़ों को कंसिडर करते हुए, उसको रेक्टिफाई करते हुए जो रेक्टिफिकेशन थी वो articleship training period as well as transitional period को लेकर के थी, और उसको कंसिडर करने के बाद ही मनोज गोविल जी ने ये प्रपोजल्स जो है वो सेंड किया है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस को, दैट मीन्स द यूनियन हमारी गवर्नमेंट्स को। तो ऑफ कोर्स है ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स से ही रेगुलेट होती है हमारी बॉडी, तो उसके रिस्पेक्ट में उसको अप्रूवल मिल जाएगा within first week of April, और अप्रैल मंथ में ही इसको क्या कर दिया जाएगा, ये, अ, नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाएगा, राइट है। हो सकता है उससे पहले भी थोड़ा सा, अ, ऐसे ही अगर इनिशिएटिव लेती है तो जल्दी से जल्दी भी आपको कोशिश करेगी नोटिफिकेशन निकालने की। तो अब इसमें क्या चीज़ है, ये तो बिल्कुल डिसाइड हो चुका है कि आपका जो अटेम्प्ट है जो मई 2024 का अटेम्प्ट है उसमें new syllabus आ रहा है। ये as per the Times of India statement that has been said by हमारे जो न्यूली प्रेसिडेंट है that is C Aniket Talati sir ji, उन्होंने ये स्टेटमेंट बोली है। तो new syllabus मई 2024 में तो ये कंफर्म्ड ही है, राइट है। ये चीज़ आपको किस तरह क्लियर हो गई। अब इसके बाद कुछ स्टूडेंट्स ये कहेंगे कि सर हमें ये बताओ कि जो ओल्ड सिलेबस में ट्रांजिशनल पीरियड था उसके बारे में क्या हो सकता है। तो देखो, मैं आपको अब रेगुलर अपडेट्स देता रहूँगा अपने यूट्यूब चैनल्स के थ्रू, उसके लिए आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो फर्स्ट ऑफ ऑल। अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो तो आपको रियल और फैक्ट और ऑथेंटिक बेस्ड इन्फॉर्मेशन आपको कभी नहीं मिलेगी। बात करना, आप ऐसे ही ऐसे ही फालतू का टाइम वेस्ट करते रहोगे कहीं ना कहीं वीडियोज़ के अंदर। तो मैं जो चीज़ आपको बताऊंगा, ट्रांजिशनल पीरियड और आर्टिकलशिप ट्रेनिंग का जो पीरियड है उसके ऊपर जो चीज़ें कंसिडर करी गई हैं वो भी मैं आपको लेटर ऑन अपडेट करूंगा। लेकिन अभी के फ़िलहाल के हिसाब से ट्रांजिशनल पीरियड जैसा मुझको लगता है इसे बिल्कुल डेफिनेटली आपको देगा। एक दो अटैम्प्ट तो एटलीस्ट कम से कम ICAI देगा ही देगा। लेकिन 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 सुनिए मेरी बात को, जिस हिसाब से ICAI का जो इंटेंशन था नवंबर 2023 से लाना इस new syllabus को, वो नहीं हो पाया। तो ये भी हो सकता है, क्या बोला मैंने, ये भी हो सकता है कि ICAI इस ट्रांजिशनल पीरियड को अब कंसिडर ना करे। रीज़न इज बीइंग दैट, क्योंकि ये पहले चीज़ बताई गई थी, डॉक्टर मनोज गोविल जी ने कहा था कि जो ओल्ड सिलेबस वाले स्टूडेंट्स हैं उनका जो इंटरेस्ट है वो प्रिजुडाइज नहीं होना चाहिए। तो ऐसा भी हो सकता है कि ICAI इसमें एक से दो अटेम्प्ट और दे दे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि ICAI इस केस में जो अभी आपको मई और नवंबर के अटेम्प्ट भी दी गई है उसको कंसिडर करके वो सीधा सीधा ऑटोमेटिकली कन्वर्जन करवा दे। तो इतनी चीज़ आपको अगर पता लग गई है तो ये मैं आपको सारी चीज़ें नहीं पढ़ी है। बाय द वे ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है, मैंने सिर्फ आपको रेलेवेंट जो स्टेटमेंट था वही आपके साथ यहाँ पे सपोर्ट किया है। तो जो भी Direct Entry Students वाले अभी वेट कर रहे हैं, मैं उनसे भी एक चीज़ कहना चाहूँगा कि अभी आपके पास मई 2024 का अटैम्प्ट, आप मई 24 में अटैम्प्ट देंगे तो अपने आप को अब ध्यान से सुन लीजिएगा, आपके पास new syllabus में कोई ट्रेनिंग का क्राइटेरिया नहीं है, आपको पूरा एट मंथ का स्टडी पीरियड स्लॉट दे दिया जाएगा कि आप अपना स्टडी करिए। और उनसे मैं एक सजेशन और, मैं उनको एक सजेशन और देना चाहूँगा, इस पूरे टाइम में अभी आपके पास डेढ़ साल का टाइम पीरियड है, तो आपको practical training के लिए भी जाना चाहिए, जो हम ऑफर करते हैं अपनी practical training में अपने नॉलेज को एक्सप्लोर करने के लिए। क्योंकि जब आप अपनी एट मंथ की स्टडी करते हैं तो उसमें आपको प्रैक्टिकल लिंकेज मिल जाती है, और उसके बाद अपने आपको जब आप CA फर्म में अपने आर्टिकलशिप ज्वाइन करेंगे तो वहाँ पर आपको in addition to the stipend they will give you the salary as a executive और that is as an assistance they will give you as a salary. Okay, so important चीज़ जो मैंने आपके साथ डिस्कशन करनी थी वो कर दी है, और hope you found this video is very very informative and definitely कहीं ना कहीं ये चैनल आपको ज़रूर हेल्पफुल कर रहा होगा। हर चीज़ में मैंने आपको बेस्ट एफर्ट दिए हैं, तो आप लोगों का बस प्यार चाहिए। और इस वीडियो के टारगेट रखता हूँ मैं लाइक्स के at least at least that is 500 likes तो मैं टारगेट रखता ही हूँ। और आप मुझे ज़रूर विश्वास है कि आप इसको अचीव करा देंगे। और इसके साथ साथ जो स्टूडेंट्स, एक चीज़ और भी आपको कहना चाहूँगा, जो practical training का डेमो सेशंस अगर देखना चाहते हैं, उनको लगता है कि डेमो वगैरह देखना है, तो Git Pro गूगल जो Git Pro वाला सेशन है आप उसको जा करके देख लीजिएगा जा करके, ठीक है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पे फिलहाल वीडियो को अभी यहाँ पे आ, ओवर करते हैं और Git Pro का सेशन मैंने आपको दे रखे हैं नीचे डिस्क्रिप्शन में, जा करके आप उसको जरूर देखिएगा। Thank thanks a lot and thanks for watching this video. God bless to all of you.